नमस्कार बच्चो मैं हरी सर एक बार फिर आप सभी बच्चो का चलो कदम बड़ाई चैनल पर स्वागत करता हूँ आए चलते हैं exercise 9.3 के question number 5 के D की पार्ट की तरह देखी जिसमें लिखा सब्ट्रेक्ट subtract करना है हमें first expression को second expression में से subtract करना लेकिन हम देख रहे हैं first expression में two brackets given है उनसे पहले को digit लिखा है तो पहले हम उनको क्या करेंगे product करेंगे बाद में जो second expression है उसको भी पहले product करेंगे बाद में हम सब्टेट करेंगे आईए हम इसको करना शुरू कर देते हैं देखिए फिर वही बात 3A को पहले इस पूरे प्रैक्ट के साथ मल्टिप्लाई करना है करने का तरीका क्या होता है मैथड क्या होता है पहले 3A को A के साथ करेंगे फिर 3A को B के साथ करेंगे फिर 3A को प्लस का साइन, अब 3A को B के साथ करेंगे, क्योंकि यहां पर कोई कोफिसेंट है, ने तो 1 है, वह 1 तो 3 बंजा 3, और A, B, यह अलग अलग टरम हो गए, तो A, B को हम प्रोड़क्ट की फोर्म में लिखेंगे, प्लस 3A को C के साथ करेंगे, तो ठीक वैसी आज़ा, 3AC, ठीक है माइनस है, और यह ब्रैक्ट के अंदर प्लस का साइन है, तो माइनस प्लस क्या होते हैं, माइनस होते हैं, जी हां, तो इसको करेंगे तो 2AB आ जाएगा, माइनस 2AB, ठीक है बच्चो, अब यह आ गया, अच्छा, माइनस माइनस क्या होते हैं, प्लस होते हैं, तो माइनस B C आ जाएगा ठीक है यह आ गया अच्छा फ्रों मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ फ्रों हमें इसको माइनस करना किस में से इसमें से आए इसको भी प्रोडक्ट अले पहले 4C को A के साथ करेंगे पर 4C को C के साथ करेंगे आए कर लेते हैं इसको 4C को A के साथ करें तो माइनस माइनस आएगा क्योंकि माइनस है यह प्लस है माइनस प्लस माइनस होते है माइनस 4AC 4AC आजाएगा यह ऐसे प्लस का साइन 4 को 4C को B के साथ करें तो 4BC ठीक है क्योंकि 4 और इधर B और C इस पर कर लेख सकते हैं हम तो 4 को C के साथ 4 C को C के साथ करेंगे तो 4 और C को C किया तो C square आ गया क्योंकि power क्या हो जाती है add हो जाती है इन में क्या थे अलग-अलग ट्रम थे इसलिए हमने इसको multiply की form में लिखा है आईए हम इसको करते हैं आगे देखिए सबसे पहले ऊपर वाले में हमने क्या a square है कि कहीं पर नहीं है a b हाज जी a b तो है ठीक है इसको लिख लेते हैं पहले 3 a square फिर a b 3 a b और 2 a b यह है यह है यह है प्लस यह है माइनस माइनस प्लस माइनस हो ते है नबर के सामने प्लस का है शान है तो पलस a 3 मेंसे two minus करेंगे a one one sorry one बचेगा और one को लिखने के लिए आपको one लिखने की जरूरत नहीं होती है ये one a b ही हो गया ठीक है coefficient one को नहीं लिखते हैं फिर ये तो हो गया अच्छा a c a c तो नहीं है नहीं है तो इसे इसे लिखने लिखेंगे पलस three a c फिर minus ये तो हो गया a c हो गया ये भी हमने कर दिया ये two b square ये इसको लिखेंगे पलस two b square और minus two b c ठीक है इसको हमें minus करना है from इसमें भी देख लिखेंगे इसमें तो अलग अलग है सबी लिख लेते हैं minus four a c plus four b c plus four c square ठीक है बच्चो अब इसमें से minus करना तो इस term को इस expression को हम आगे लिखेंगे ठीक है minus four a c plus four b c plus four c square ये देखें ब्रैकेट पर रख लेते हैं minus करने के लिए minus कर साइन लगा देते हैं और इस expression को last में लेते हैं three a square plus a b plus three a c plus two b square minus two b c ठीक है ये ऐसे आए ब्रैकेट को लेते हैं minus four a c plus four b c plus four c square minus आप देखें ब्रैकेट के अंदर ये plus का है और ब्रैकेट को लेके बाद ये minus का हो गया इसका मतलब है सभी के sign bracket के अंदर जो भी है सभी के sign हम change कर देंगे ये plus है तो ये minus a b ठीक है ये ये भी plus है तो ये भी minus three a c और ये भी plus है तो ये भी minus two b square और ये minus तो ये plus two b c ठीक है बच्चो इस परकार आईए अब हम करते हैं a c a c देखें कहाँ पर है a c j ये रहा a c ये रहा इदर तो four a c और three a c ये minus है ये भी minus है minus four minus three minus seven ठीक है minus seven a c हो गया minus seven a c ये हमने कर दिया ठीक है बच्चो अब b c b c देखें b c किदर है b c ये राजी b c ये भी plus है ये भी plus है ये भी plus है four b c और two b c four or two कितने होते है six six b c हो गया ठीक है अब c square देखिए c square तो इसमें नहीं है कहीं भी a square भी नहीं है a b देखिए a b तो a b खाली a की a b है और तो a b नहीं है तो हम इसको लिख लेते हैं पहले a b और बाद में ये square वाले लिख लेते हैं ठीक है plus four c square minus three a square और minus two b square ठीक है ये आ गया आईए हम इसको लिख लेते हैं पहले सबसे पहले बच्चो a square लिखी लिजिए a square three a square फिर b लिख लिजिए minus two b square फिर c लिख लिजिए plus four c square ठीक है अब ये लिख लिजिए ये लिख लिजिए minus seven a c plus six b c minus a b इसको भी आप चाहे तो लिख सकते हैं a c के बाद a b लिख सकते हैं पहले a b लिख सकते हैं इससे कोई फरक नहीं पड़ता आप किसको पहले लिख रहे हैं ठीक है न ये expression होती है तो ये आपका answer आ गया बच्चो आपको ये question कैसा लगा मुझे comments में जरूर लिखें और इसमें से शीख कर आप दूसरी बच्ची को जरूर शिखाएं चलो कदम बढ़ाएं देश को शि अन्यवाद